प्लस तो अब हम पढ़ेंगे circulatory system के बारे में। circulatory system मतलब ऐसा सिस्टम जो हमारे पूरे बॉडी में blood को सर्कुलेट करे। इस सिस्टम को काफ़ी नाम से जानते हैं। कभी इसमें दिल आता है, heart आता है, हृदय आता है। नाम अलग-अलग हैं पर काम एक ही है, क्या? blood को सर्कुलेट करवाना। तो सबसे पहले हम इसका इंट्रोडक्शन देखते हैं। Circulatory system also called a cardiovascular system, यानी circulatory system को हम कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम भी कहते हैं। It is an organ system, यह एक ऑर्गन सिस्टम है that permit blood to circulate, जो आज्ञा देता है blood को सर्कुलेट करने के लिए, and transport nutrient hormone gases, और ट्रांसपोर्ट करेगा न्यूट्रिएंट्स को, हॉर्मोन्स को, गैसेस को blood के रास्ते पूरी बॉडी में। ये circulatory system का काम है। In the body to provide nourishment, अपनी बॉडी को नरिशमेंट प्रोवाइड करवाने के लिए, हेल्प इन फाइटिंग डिसीज, कोई भी बीमारी हो गई है तो उसको ख़त्म करने के लिए या उससे लड़ने के लिए जिससे हम ठीक हो जाए, एंड आल्सो मेंटेन हीमियोस्टेटिस और पीएच वैल्यू, हीमोस्टेटिस बैलेंस बनाने के लिए ये blood है वो हेल्प करता है हमारे बॉडी में। तो द कार्डियोवैस्कुलर, जो कार्डियोवैस्कुलर वर्ड है वो लैटिन वर्ड में उसका मतलब है कार्डियो मतलब heart, वैस्कुलर मतलब वेसल, ठीक है ना। तो कार्डियोवैस्कुलर का मतलब क्या हुआ? Contain of heart and vessel. तो कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम को हम तीन तरीके से पढ़ेंगे, इनके अंदर क्या क्या आता है। heart सबसे पहले पढ़ेंगे, उसकी एनाटॉमी, blood उसके बाद में इसमें बहता है, bloodvessel जिनके रास्ते blood heart तक पहुंचता है। तो इन चीज़ों को हम आज देखेंगे। चलो स्टार्ट करते हैं, कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम क्या है और इसके अंदर heart क्या है। तो शुरू करते हैं हमारे heart को कि heart क्या है। heart यानी हृदय या दिल, अलग-अलग नाम है, काम एक ही है, blood को पंप करना पूरे बॉडी में। तो इसका इंट्रोडक्शन क्या है? Heart is a muscular organ, heart एक मस्कुलर ऑर्गन है, which pump the blood to the whole body, जो अपने खून को पंप करता है पूरे बॉडी में। इट्स वेट, इसका वेट मेल में 300 ग्राम होता है और फीमेल में 250 ग्राम होता है। Location, heart situated between lungs, heart lungs के बीच में होगा। In the mediastinum inside the thoracic cavity, जो हमारी थोरेक कैविटी है, छाती वाली कैविटी, वहाँ पे जो मीडियास्टेनम बीच की बोन है जिसे ब्रेस्ट बोन कहते हैं, उसके थोड़ा सा नीचे, ठीक, heart रहता है। Oblique on the middle line, one third part in the right, एक तिहाई हिस्सा राइट साइड में झुका होगा और दो तिहाई हिस्सा लेफ्ट साइड में। ये इसका ओरिएंटेशन हो गया। heart की साइज, लेंथ 12 सेंटीमीटर, वेट 9 सेंटीमीटर, थिकनेस 6 सेंटीमीटर और शेप वेज शेप का होता है, यानी बंद मुट्ठी के तरीके से। ये हो गया heart का main main introduction, location, size और शेप। अब थोड़ा इसके अंदर इसकी एनाटॉमी देखते हैं। तो चलो अब हम आगे चलते हैं।
अब थोड़े आते हैं septaofheart, यानी heart के कितने पार्ट्स होते हैं। तो स्टार्ट करते हैं heart के कितने पार्ट्स होते हैं। तो there are three septa present in the heart. Heart में टोटल थ्री सेप्टा होते हैं। इंटर आर्ट्रियल सेप्टा, यानी जो ये राइट आर्ट्रियम और ये लेफ्ट वेट्रियम, जो ये एक साइड का पूरा ये हो गया, ये हो गया एक, जिसका नाम क्या है, इंटर आर्ट्रियल सेप्टा। दूसरा इंटरवेंट्रिकुलर सेप्टा, यानी जो ये पूरा वेंट्रिकल वाला पोर्शन है, ये इसको बोलेंगे हम क्या, इंटरवेंट्रिकुलर सेप्टा। समझ में आ गया, बोथ वेंट्रिकल के पार्ट्स। लास्ट है आर्ट्रिया वेंट्रिकुलर सेप्टा कंप्लीट, जो एक पूरा ये कंप्लीट दिल बन रहा है, इसको हम क्या बोलेंगे, एट्रिया वेंट्रिकुलर सेप्टा। तो इस तरीके से तीन भागों में हमारा heart बटा हुआ है। नेक्स्ट हेडिंग पे आते हैं chamberofheart. Heart के चैम्बर कौन कौन से हैं, तो चलो स्टार्ट करते हैं, अपने चैम्बर देखते हैं। तो due to presence of septa heart is divided into four chamber. Septa की वजह से heart को चार भागों में यानी चार चैम्बर में बांटा गया। कैसे? पहला राइट एट्रियम, जो ये हमारा राइट एट्रियम हो गया, फिर लेफ्ट एट्रियम, ये हमारा लेफ्ट एट्रियम हो गया, राइट वेंट्रिकल, ये हमारा राइट वेंट्रिकल हो गया, लेफ्ट वेंट्रिकल, ये हमारा लेफ्ट वेंट्रिकल हो गया। इस तरीके से ये हमारे चार चैम्बर में हमारा heart बटा हुआ है। तो जो राइट एट्रियम है उसमें क्या क्या है वो हम लोग देखते हैं। ऐसे ही रफली याद कर लीजिए आप लोग। जो हमारा ये राइट एट्रियम वाला पोर्शन है, ये वाला जो पोर्शन है, ये यहाँ पे इस तरीके से जो बना हुआ है, ये राइट एट्रियम में क्या होगा, यहाँ पे सुपीरियर वेना कैवा खुलेगी, इंफीरियर वेना कैवा होगा and sinus open into this chamber. ये हमारा सुपीरियर वेना कैवा है और ये हमारा इंफीरियर वेना कैवा है, ये हमारे इसमें खुलेंगे। अब आते हैं लेफ्ट आर्ट्रियम में, हमारा ये वाला लेफ्ट आर्ट्रियम वाला पोर्शन है जिसमें चार पल्मोनरी वेन आएंगी इस चैम्बर में। अब नेक्स्ट हमारा कौन सा है वो देखते हैं। हाँ, राइट वेंट्रिकल और लेफ्ट वेंट्रिकल। अब जो राइट वेंट्रिकल वाला पोर्शन है हमारा, अब हम उसको देखते हैं। ये कौन सा है, राइट वेंट्रिकल वाला पोर्शन। ये यहाँ पे जो राइट वेंट्रिकल वाला पोर्शन है इसमें क्या होगा, इसमें हमारे ट्राइकस्पिड वॉल्व होंगे, इसी में हमारे होंगे पल्मोनरी वॉल्व होंगे, ये सब हमको इसमें मिलेंगे, ठीक है। और जो लेफ्ट वेंट्रिकल है इसमें ये सबसे बड़ा चैम्बर है और थिकेस्ट वॉल इसमें मिलेगी, पेपरी पेपलरी मसल्स मिलेंगी, प्लस एरोटा है जो इसी चैम्बर्स में ओपन होगा, ठीक है ना। तो ये हमारे ऐसे ही नॉर्मली याद रखना कि ये चैम्बर के जो काम है जो चार होते हैं। अब नेक्स्ट हम आते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे, इसी के heart की एनाटॉमी देखते हुए। तो अब हम स्टार्ट करते हैं wallofheart, यानी heart में कितनी वॉल्व होती है। तो मेनली heart में तीन वॉल्व होती हैं, पेरिकार्डियम, मायोकार्डियम, इंडोकार्डियम। इनको थोड़ा हम डायग्रामेटिक वे में देखते हैं कि हमारे पास कितनी और कैसे तीन लेयर हो। तो ये देखिए एक वेबसाइट है विजुअल बॉडी डॉट कॉम, जहाँ कितने अच्छी तरीके से हमारी तीनों लेयर को दर्शाया है। ये देखिए एपिकार्डियम, मायोकार्डियम, इंडोकार्डियम, एपिकार्डियम के वही पेरिकार्डियम, ये जो तीन लेयर हैं इसी तरीके से हमारे heart में लेयर होती हैं। अब थोड़ा इनको डिटेल में देखते हैं कि किस तरीके से ये लेयर हमारी रहते हैं। तो अभी हम लोगों ने लेयर के बारे में देखा कैसी होती हैं। तो पहले पेरिकार्डियम देखते हैं। इट इज़ प्रोटेक्शन लेयर, ये प्रोटेक्शन लेयर है। पेरी मतलब बाहर की तरफ जो सबसे पहली लेयर होगी वो हमारी पेरिकार्डियम होगी। फिर ये हमारे heart को कवर करेगी। फिर ये फिर दो भागों में टूटेगी जिसे पैराइटल लेयर, विसरल लेयर कहेंगे। यानी पेरिकार्डियम के नीचे दो लेयर और रहती हैं जिन्हें पैराइटल, पैराइटल लेयर कहते हैं और विसरल लेयर कहते हैं। तो पैराइटल लेयर क्या है, ये फाइब्रस पेरिकार्डियम वहाँ पे होगी, उससे फ्यूज होगी जो प्रोटेक्शन देगी। जो विसरल लेयर है वो क्या करेगी, ये चीज़ों का सीक्रेशन करेगी, जो चीज़ें वहाँ पे प्रोटेक्शन देगी और कुछ चीज़ें सीक्रेट होंगी। इसमें विसरल लेयर में लिखना चाहें तो ये लिखेंगे it is a fused with heart between both layer, ठीक है। Pericardial fluid filled which protection heart from friction. जो विसरल लेयर है इसमें क्या पेरिकार्डियल फ्लूइड भरा रहता है जो फ्रिक्शन न हो जाए उसको रोकता है। ऐसी मायोकार्डियम जो हमारी है, कौन सी myocardium, this is the middle layer made up specialised, ये एक मिडिल लेयर है किसकी, heart की। मसल फाइबर ये किस बनी होती है, मसल फाइबर की। And responsible for contraction of heart, heart को कॉन्ट्रैक्ट करने में हेल्प करती है और ये कभी थकती नहीं है, कंटिन्यू चलती रहती है। ऐसी इसकी ये स्पेशलाइजेशन है। इंडोमेट्रियम, इंडोकार्डियम जो heart की सबसे इनर मोस्ट अंदर वाली लेयर है वो हमारी इंडोकार्डियम लेयर है, which make lining of myocardium and covered wall of heart. और यही इंडोकार्डियम है, ये हमारे जो वॉल्व हैं heart के अंदर उनको कवर करके रखती है और मायोकार्डियम की लाइनिंग होती है। इस तरीके से हमारे heart में तीन वॉल होती हैं, वो ये तीनों हैं, डायग्राम से भी देख सके और हम लोग लिख के भी देख चुके हैं। अब नेक्स्ट करते हैं wallofheart. हमारे heart में कितने वॉल्व हैं जिनकी वजह से blood हमारे बॉडी से बाहर और अंदर आता है। तो चलो वॉल्व स्टार्ट करते हैं। अब अब हम क्या देखते हैं यहाँ पे वॉल्व कितने बता दिए, चार। कौन कौन से हम लोगों ने वॉल्व बताए हैं, tricuspid valve, bicuspid valve, pulmonary valve, aortic valve, ठीक है ना। यानी ये हमारा ऐसी कोशिश करते हैं, ऐसा होता नहीं है हाँ heart पर समझने की कोशिश करते हैं। ये हमारे वॉल्व हो गए इस तरीके से, ठीक है। यहाँ हमारी एरोटा खुलेगी और एक ये वॉल्व हो गया। जो ये वाला वॉल्व है इसे ट्राइकस्पिड वॉल्व बोलेंगे, जो ये वाला वॉल्व है इसे बाइकस्पिड वॉल्व बोलेंगे, ठीक है। इस तरीके से हमारे heart में वॉल्व होते हैं। समझ में आ गया। ट्राइकस्पिड कहाँ मिलेगा, राइट एट्रियम और राइट वेंट्रिकल के बीच में। किस किस के बीच में, राइट एट्रियम और राइट वेंट्रिकल के बीच में। तो इनको हम देखते हैं कहाँ राइट एट्रियम है। ये हमारा राइट एट्रियम है और ये हमारा राइट वेंट्रिकल है।
ठीक है ना, इस तरीके से। तो इन दोनों के बीच में ट्राइकस्पिड मिलेगा, बाइकस्पिड कहाँ मिलेगा, लेफ्ट आर्ट्रियम और लेफ्ट वेंट्रिकल। ये हमारा लेफ्ट आर्ट्रियल है और ये हमारा लेफ्ट वेंट्रिकल है। इन दोनों के बीच में कौन मिलेगा, बाइकस्पिड वॉल्व। और ये यूनिडायरेक्शनल होते हैं, यहाँ से आर ए से आर वी में खून जाएगा और एल वी से एल ए में खून जाएगा। ये हो गया हमारा इनका काम। अब पल्मोनरी वॉल्व है, इसका क्या काम है वो हम काम देखते हैं। दीज आर सेमील्यूनर, ये सेमील्यूनर होते हैं। It allow blood flow from R V to pulmonary trunk, यानी आर वी ये है, यहाँ से हमारा लंग्स की तरफ खून आएगा, लंग्स की तरफ जाएगा। एरोटिक वॉल्व है, ये क्या करेगा, ये हमारा जो ब्लड फ्लो है वो लेफ्ट वेंट्रिकल से एरोटा में, यानी हमारे बॉडी के लिए अच्छा खून जाएगा। तो ये मेनली हमारे क्या हो गए, वॉल्व हो गए। अब नेक्स्ट क्या है, फिजियोलॉजी है। तो फिजियोलॉजी में हम क्या पढ़ेंगे, किस तरीके से खून जो सिग्नल है वो और कैसे हमारा कॉन्टैक्ट होता है heart, किस तरीके से ब्लड circulation होता है, जिसमें क्या क्या हमारे भाग लेते हैं, जिसमें कौन कौन भाग मेनली लेते हैं, S A node, A V node, bundle of His, Purkinje fibre. ये है जो हमारे हेल्प करते हैं ब्लड को सर्कुलेट करने में पूरे बॉडी में। तो इस हिसाब से हम लोगों ने स्टार्टिंग में देखा था कहाँ से शुरू किए थे, circulation system क्या है। तो देखते हैं थोड़ा स्टार्टिंग देखते हैं। तो यहाँ से थे ना हम लोग, क्या किए थे यहाँ पे हमने शुरुआत की थी circulatory system से, जिसमें तीन चीज़ें आई थी, heart, blood, bloodvessel. तो heart हमने कवर कर दिया अपना, जिसमें वॉल को बताया, तीन वॉल थे, कौन सी, पेरिकार्डियम, मायोकार्डियम, एंडोकार्डियम। उसके बाद चैम्बर को देखा, चार चैम्बर थे, कौन से, आ, वही right auricle, left auricle, right ventricle और लेफ्ट वेंट्रिकल, ये चैम्बर थे। उसके वॉल्व देखे, ट्राइकस्पिड, बाइकस्पिड, पल्मोनरी वॉल्व और आर्टरी वॉल्व, इतना हम लोगों ने देख लिया है। अब आते हैं हम अपने ब्लड पे, ब्लड में क्या क्या चीज़ें होती हैं वो देखते हैं थोड़ा। तो देखते हैं ब्लड पे क्या क्या चीज़ें होती हैं, चलो स्टार्ट करते। तो ये है हमारा ब्लड का क्लासिफिकेशन, देखते हैं थोड़ा। तो ब्लड को दो भागों में बांटा गया है, पहला हमारा किसमें, प्लाज्मा में, पहले प्लाज्मा में बांटा है और फिर सेल्स में बांटा है। हमारे ब्लड में 55% प्लाज्मा होता है और सेल 45% हमारे ब्लड सेल होती हैं। तो प्लाज्मा में क्या ऑर्गेनिक कंस्टिट्यूशन कंस्टिट्यूएंट्स आएंगे और इनऑर्गेनिक कंस्टिट्यूएंट्स आएंगे। यानी ऑर्गेनिक मतलब वो होते हैं लाइक जो हमारे आयंस हैं वो ऑर्गेनिक की चीज़ें हैं, और इनऑर्गेनिक में हमारी प्रोटीन, एंजाइम, हार्मोन ये सब आ जाएंगे, ठीक है, और पानी आ जाएगा। सेल में क्या आएगा, कॉर्पल्स यानी सेल, एरिथ्रोसाइट, आरबीसी, ल्यूकोसाइट्स, डब्ल्यूबीसी और थ्रोम्बोसाइट, प्लेटलेट्स, ये सेल में आती हैं हमारी। ब्लड की क्लासिफिकेशन बता रहे हैं, ब्लड में क्या क्या होता है। दो भागों में प्लाज्मा और सेल, प्लाज्मा में ऑर्गेनिक इनऑर्गेनिक कंस्टिट्यूएंट्स और सेल में कार्पल्स और थ्रोम्बोसाइट। कार्पल्स फिर दो भागों में एरिथ्रोसाइट, आरबीसी और ल्यूकोसाइट, डब्ल्यूबीसी। फिर ल्यूकोसाइट्स को दो भागों में बांटे में ग्रैनुलोसाइट और एक ग्रैनुलोसाइट। फिर ग्रैनुलोसाइट को तीन भागों में इसेनोफिल, बेसोफिल, न्यूट्रोफिल। तो इसे याद कैसे रखें, जी वन, जी वन से, ठीक है ना। G for granulocyte, E for eosinophil, वा फॉर बेसोफिल, ना फॉर न्यूट्रोफिल। ए ग्रेनुलोसाइट्स को क्या ज़्यादा रखेंगे, एम एल ए से। L for A for agranulocyte, M for monocyte, L for lymphocyte. इस तरीके से हमारा blood classification हो गया। और बाकी और इसको डिटेल में पढ़ना है तो वीडियो नीचे पड़ी हुई है, आप लोग देख सकते हैं। अब आते हैं हम लास्ट bloodvessel पे कि bloodvessel में ही तो खून बहेगा ना, तो bloodvessel कौन कौन सी होती है जिनके जरिए हमारा खून बहता है, तो चलो उनको देखते हैं अभी, है ना। तो ये हमारा टाइप्स ऑफ bloodvessel, ये देखिए types of blood vessel. Artery है जिसमें हमारा प्योर blood बहता है, जो heart से heart में होती हैं। कैपिलरीज हैं जो इनसे भी छोटी छोटी होती हैं, जो लिवर और आ, किडनी पाई जाती हैं blood को छानने के लिए। और वेंस क्या है, जो हमें नसों में दिखती हैं ऊपर की तरफ, वो वेंस होती हैं जिनमें गंदा खून बहता है। यानी वेंस में कह सकते हैं जो हमारा खून है गंदा वो heart तक जाएगा, और जो आर्टरीज़ हैं जो अच्छा खून है वो आर्टरी से हमारे बॉडी तक जाएगा। कैपिलरीज है ये blood को छानेंगे, जैसे किडनी में बोमन कैप्सूल होता है उसमें छोटी छोटी कैपिलरीज होती हैं। कैपिलरीज मतलब नसों से और छोटी नसें जिसके अंदर हमारा केवल blood फिल्ट्रेट होके हमारे heart तक पहुंचता है। तो इस तरीके से हमारा ये क्या कहते हैं heart का एनाटॉमी का पोर्शन ख़त्म हुआ। यानी सर्कुलेटरी में हमारा लगभग 45% जो राइटिंग वर्क या फिर लिसनिंग वर्क होता है वो कंप्लीट हुआ। बाकी जो बचा वो हम लोग नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। फिजियोलॉजी ऑफ heart क्या है, bloodvessel का एनाटॉमी क्या है और blood कैसे वर्क करता है। तब तक के लिए थैंक यू, ऐसे ही पढ़ते रहिए। Thank you class.